ACN news के सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूँ गणेश अग्रवाल और आप देख रहे हैं दमोह जिले की खबरें।
देश में विधानसभा चुनाव के बीच कांग्रेस के वरिष्ठ पदाधिकारियों, राजनेताओं की पूर्व घोषणा के अनुसार नवरात्र के पहले दिन दमोह जिले की तीन विधानसभा सीटों के लिए प्रत्याशियों की घोषणा कर दी गई है। कांग्रेस के द्वारा दमोह जिले के जबेरा विधानसभा सीट से कांग्रेस के पूर्व विधायक रहे प्रताप सिंह लोधी को फिर से मौका दिया गया है। मालूम हो कि प्रताप सिंह विधायक रहे हैं, वहीं बीता चुनाव वो हार गए थे, तो वहीं उसके बाद उनको लोकसभा की टिकट भी कांग्रेस के द्वारा दी गई थी। एक बार फिर कांग्रेस पार्टी के द्वारा प्रताप सिंह पर विश्वास जताते हुए उन्हें जबेरा विधानसभा से अपना प्रत्याशी बनाया गया है। तो वहीं हम बात कर लें यदि पथरिया विधानसभा की, तो पथरिया विधानसभा से कांग्रेस के द्वारा युवा नेता बृजेंद्र प्रताप सिंह को प्रत्याशी बनाया गया है। मालूम हो कि बृजेंद्र प्रताप सिंह लगातार कई विधानसभा चुनाव में टिकट की मांग करते रहे हैं। बीते विधानसभा चुनाव में उनको टिकट नहीं मिलने के चलते उन्होंने निर्दलीय रूप से दावेदारी की थी और उनके द्वारा चुनाव भी लड़ा गया था। यही कारण रहा था कि पथरिया विधानसभा में कांग्रेस चौथे नंबर पर रही थी। हालाँकि उनको स्वयं निर्दलीय रूप से वोटों की अच्छी संख्या मिलने के चलते कांग्रेस के द्वारा इस बार उन्हें ही प्रत्याशी घोषित किया गया है। तो वहीं तीसरी विधानसभा हटा विधानसभा की यदि बात करें तो कांग्रेस के द्वारा यहां पर फिर से एक नए चेहरे को टिकट दी गई है। प्रदीप खटीक को यहां से कांग्रेस पार्टी के द्वारा प्रत्याशी बनाया गया है। मालूम हो कि प्रदीप खटीक के द्वारा बीते विधानसभा चुनाव में भी टिकट की मांग की गई थी, लेकिन कांग्रेस के द्वारा उन्हें टिकट नहीं दिया गया था। उनके द्वारा भी निर्दलीय रूप से चुनाव लड़ा गया था। वहीं एक बार फिर अब कांग्रेस पार्टी के द्वारा उन पर विश्वास जताया गया है और प्रदीप खटीक को कांग्रेस का प्रत्याशी बनाया गया है। लेकिन सबसे आश्चर्यजनक बात यह है कि कांग्रेस के द्वारा दमोह विधानसभा की सीट डिक्लेयर नहीं की गई है, जबकि दमोह विधानसभा सीट पर कांग्रेस का वर्तमान में कब्जा है। अजय टंडन विधायक हैं, तो ऐसे में उनकी टिकट फाइनल क्यों नहीं की गई, यह बड़ा सवाल है और चर्चाओं का बाजार भी गर्म हो चला है। देखना होगा किस लिस्ट में अब दमोह विधानसभा सीट से किस प्रत्याशी की घोषणा की जाती है। Bureau report, ACN news.